Hello student, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोगों को NEET एग्जाम के बारे में एकदम डिटेल्स में बताने वाला हूं, जिससे आपके माइंड में जो भी कंफ्यूजन होगा कि NEET EXAM AGAIN postponed होगा कि नहीं, वो क्लियर हो जाएगा। जैसा कि आपको पता है, इंडिया में चल रहे कोविड नाइन्टीन संकट के साथ बड़ा सवाल यह है कि NEET 2020 EXAM की संभावना क्या है। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं कि NEET एग्जाम Cancelled होगा या नहीं। इस बारे में बहुत से एजुकेशनल एक्सपर्ट्स का क्या कहना है। एक्सपर्ट्स के अनुसार जिस तरीके से कोविड नाइन्टीन के लगातार मामले बढ़ रहे हैं, इसी कारण NEET एग्जाम दो बार पोस्टपोन किया जा चुका है। और रिपोर्ट एंड डाटा के अनुसार कोविड नाइन्टीन के जो मामले होंगे वो आने वाले दिनों में और ज़्यादा बढ़ सकते हैं। इसी वजह से बहुत से स्टूडेंट एंड पेरेंट्स के मन में ये संदेह है कि NEET 2020 EXAM 13 SEPTEMBER को ही होगा या अगेन पोस्टपोन्ड हो जाएगा। लेकिन एजुकेशनल एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि NEET EXAM AGAIN postponed करना पॉसिबल नहीं है और अब तक सभी स्टेट लेवल एग्जाम को पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। अगस्त में होने वाले स्टेट लेवल एंट्रेंस एग्जाम में से कुछ को बंद कर दिया गया है और अभी तक कोई न्यू डेट नहीं दी गई है। यह सिर्फ एजुकेशनलिस्ट एंड एक्सपर्ट द्वारा साझा किया गया एनालिसिस है कि NEET 2020 के लिए कोई मौका है या नहीं। और जैसा कि आपको पता है, एम्स और जिपमर एग्जाम इस साल Cancelled कर दिया गया है, जिस वजह से NEET इंडिया में एमबीबीएस और बीडीएस कॉलेज में एडमिशन के लिए एकमात्र गेटवे है। और यह भी उम्मीद है कि इस वर्ष NEET एग्जाम में कंपटीशन लेवल हाई होगा। हालांकि यदि स्थिति और भी खराब हो जाती है और वैक्सीन एंड मेडिकेशन की नॉन एबिलिटी के साथ गवर्नमेंट के पास एग्जाम कैंसिल करने के अलावा कोई और विकल्प नहीं होगा। NEET 2020 को कैंसिल करने से इंडिया में एम्स कॉलेज जैसे टॉप इंस्टीट्यूट पर एडवर्सली अफेक्ट पड़ेगा। हालांकि NEET 2020 EXAM SEPTEMBER में Cancelled होने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि nta ने NEET एग्जाम को कंडक्ट कराने के लिए अपने गाइडलाइंस को रिवाइज करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। इस, इसके अलावा nta पहले से ही NEET 2020 EXAM सेंटर को बढ़ाने पर भी काम कर रहा है और स्टूडेंट पर कोई भी फिजिकल फ्रिक्सिंग नहीं करेगा। तो कहने का मतलब ये है कि NEET एग्जाम 13 SEPTEMBER को होने की बहुत ज़्यादा मैक्सिमम चांसेस है कि 13 SEPTEMBER को ही होगा, क्योंकि hrd minister ramesh pokhriyal द्वारा क्लियर कर दिया गया है कि NEET एग्जाम 13 SEPTEMBER को ही होगा। तो स्टूडेंट्स, ये रहा NEET 2020 EXAM से रिलेटेड सभी जानकारियाँ। और यदि आपके माइंड में जो भी क्वेश्चन चल रहे हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you and thanks for watching.